नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 26 जुलाई 2023 के एडिटोरियल एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज का करंट अफेयर्स थोड़ी देर में दोस्तों विनीत सर आपके लिए ले आएंगे। कंटिन्यूटी के लिए एडिटोरियल में सुबह टाइम पे आपके लिए अपलोड कर दे रहा हूं। चार इंपॉर्टेंट एडिटोरियल के आर्टिकल्स मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। इस पर्टिकुलर एडिटोरियल की पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप में अपडेट हो चुकी है, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। ओवरऑल जब करंट अफेयर्स अपलोड होगा उसकी पीडीएफ भी Telegram ग्रुप में अपलोड हो जाएगी, तो आप Telegram ग्रुप ध्यान से जरूर ज्वाइन कर लें। उसके साथ साथ दोस्तों ओवरऑल इस Telegram मतलब पीडीएफ जो है वो आप Telegram ग्रुप से ज्वाइन कर सकते हैं। Harshit Dwivedi वीडियो सर्च मारिए Telegram पे, या फिर यूट्यूब पे अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Telegram ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। Telegram ग्रुप जरूर से ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहते हैं। साथ साथ दोस्तों करंट अफेयर्स को होलिस्टिक तरीके से पढ़ने के लिए आप मेरा मेंटरशिप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, UPSC civil services examination 2024 mentorship. इसमें मैं प्री और मेंस के रिस्पेक्ट में जितने होलिस्टिक करंट अफेयर्स हैं बिल्कुल सेग्रीगेटेड तरीके से नोट्स के साथ और डिटेल्ड पीडीएफ के साथ आपको अवेलेबल करवा रहा हूं। ये जो वीडियोस मैं यहाँ पे डाल रहा हूं उसमें मैं आपको बताता हूं कि नोट्स में आपको क्या इनकॉर्पोरेट करना है, क्या नहीं करना है। उसके साथ साथ इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे इनिशिएटिव्स लॉन्च होंगे, जैसे कि ethics through examples and formulas का इनिशिएटिव, इसके खत्म होने के बाद वर्ल्ड हिस्ट्री का इनिशिएटिव, उसके बाद एनवायरनमेंट का इनिशिएटिव। तो आप चाहें तो इस पर्टिकुलर कोर्स को अवेल कर सकते हैं। अभी से अवेल करेंगे तो थोड़ा थोड़ा करके आप इसकी वीडियोस के साथ कोप अप कर पाएंगे, बाद में करेंगे तो एकदम से वीडियो का बैकलॉग बहुत ज्यादा होगा, कवर करने में थोड़ी परेशानी हो सकती है। तो do check out the mentorship course, it will definitely be of help to you in your exam preparation. चलिए एडिटोरियल एनालिसिस का आज का पहला आर्टिकल डिस्कस करते हैं। वो है भैया आईसीएमआर का सीएचआईएस के साथ कंसेंसस पॉलिसी डॉक्यूमेंट रिलीज करना। देखिए क्या है, कंट्रोल्ड ह्यूमन इन्फेक्शन स्टडीज, इनको लेके इंडिया के अंदर अक्सर कर कुछ एथिकल पॉइंट्स उठते हैं। इंडिया के अंदर ये अलाउड अभी के लिए है नहीं, बट अभी न्यूज ये निकल के आ रही कि जो बायोएथिक्स यूनिट है Indian Council of Medical Research की, इसने कंसेंसस पॉलिसी डॉक्यूमेंट प्लेस किया है कंट्रोल्ड ह्यूमन इन्फेक्शन स्टडीज को लेके। अब लोग इस पे कमेंट देंगे और उसके बाद शायद ICMR controlled human infection studies को इंडिया के अंदर अलाउ करे। तो भैया पहली बार इस प्रकार की स्टडीज इंडिया के अंदर कंडक्ट की जाए, इसके लिए लीगल मैकेनिज्म सामने रखा जा रहा है। एक बात याद रखिएगा, controlled human infection studies phase one trial, phase two trial, phase three trial नहीं है, इससे कंफ्यूज मत रखिएगा। Phase one, phase two, phase three trial ये अलग चीजें हैं, ठीक है भाई, समझ गए बात को। तो बेसिकली ओवरऑल इस कंट्रोल्ड ह्यूमन इन्फेक्शन स्टडीज में होगा क्या, जो हेल्दी वॉलंटियर्स हैं इनको इंटेंशनली एक्सपोज किया जाएगा एक डिजीज कॉजिंग माइक्रोब को हाईली कंट्रोल्ड और मॉनिटर्ड एनवायरनमेंट में। और ये पर्टिकुलर एक्सपेरिमेंट कई सौ सालों से हो रहा है। हालांकि पहले जब ये एक्सपेरिमेंट होता था तब ऑब्वियस सी बात है उतना कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट होता नहीं था, उतनी एडवांस्ड मेडिकल साइंसेस थी नहीं, और कई बार हेल्दी वॉलंटियर्स जब किसी माइक्रोब से एक्सपोज किए जाते थे उनकी मौत भी हो जाती थी। बट आज की डेट में जो माइक्रोब का एक वीकेंड वर्जन है उससे एक्सपोज किया जाएगा हेल्दी वॉलंटियर को, तो हेल्दी वॉलंटियर के मरने की, एडवर्स चीजों की जो पॉसिबिलिटी होती है वो बहुत कम होती है, जो कि बहुत कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में पर्टिकुलर प्रकार के एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं।
अगर देखा जाए तो येलो फीवर स्टडी जब कंडक्ट की गई थी अर्ली 1900s में, तब भी CHIS का इस्तेमाल किया गया था, जिससे ये स्टैब्लिश किया गया कि भैया मॉस्किटोज वायरस को ट्रांसफर करते हैं। तो इसमें होता ही है कि एक लेस विरुलेंट स्ट्रेन जो होता है ना माइक्रोब का, उसको ओवरऑल लेस डेडली स्टडीज को स्टडी करने के लिए और ड्रग्स की डेवलपमेंट के लिए ओवरऑल ये CHIS की स्टडी यहाँ पे कंडक्ट की जाती है। तो बेसिकली ये जो CHIS की स्टडी है ये बहुत बार तो इस वजह से की जाती है on a small number of volunteers to understand the various facets of infection and disease and occasionally to accelerate the development process of a medical intervention. तो भैया ज्यादातर केसेस में ओवरऑल डेवलपमेंट होता कैसे एक डिजीज का, एक डिजीज कैसे एक इंडिविजुअल को इन्फेक्ट करता है ओवर वेरियस स्टेजेस, इसकी स्टडी के लिए CHIS होता है। लेकिन कई बार किसी नए नॉवल डिजीज को कम करने वाले मेथोडोलॉजी के लिए, किसी टेक्नोलॉजी के लिए, वैक्सीन डेवलपमेंट के लिए भी CHIS का इस्तेमाल होता है। ठीक है, ओके। तो ये स्टडीज तभी इनिशिएट की जाती हैं जब बेसिकली जो सेफ्टी है और इम्यून रिस्पॉन्स है कैंडिडेट वैक्सीन्स का, वो early phases of clinical testing में टेस्ट किया हो। समझिए, phase one testing, phase two testing, phase three testing. Phase three testing से पहले होता है CHIS, मतलब उस पर्टिकुलर वैक्सीन की फेज वन और फेज टू टेस्टिंग ऑलरेडी हो चुकी है, तो फेज थ्री टेस्टिंग से पहले CHIS होता है। मतलब ऑब्वियस सी बात है, ऐसा नहीं है कि कोई भी अननोन माइक्रोब है उसके आफ्टर इफेक्ट्स हमको पता नहीं है, वो बहुत डेडली हो सकता है और उसको एक हेल्दी इंडिविजुअल में आपने इंसर्ट कर दिया। नहीं, हल्का फुल्का अगर वैक्सीन डेवलपमेंट के रिस्पेक्ट में आप देख रहे हो तो उसकी टेस्टिंग पहले हो रखी होगी, फेज वन ट्रायल हो रखा होगा, फेज टू ट्रायल हो रखा होगा, फेज थ्री ट्रायल से पहले CHIS conduct किया जाता है। हमेशा याद रखिएगा, फेज वन, फेज टू और फेज थ्री ट्रायल में एक पर्टिकुलर वैक्सीन की एफिशिएंसी को टेस्ट किया जाता है, लेकिन ओवरऑल यहाँ पे ओवर बीमारी एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को कैसे इंपैक्ट कर रही है, ये एक मेजर आप कह लो ऑब्जेक्टिव होता है CHIS की स्टडी को कंडक्ट करने का। तो फेज थ्री क्लिनिकल ट्रायल के साथ कभी भी आप CHIS की स्टडी को कंपेयर मत करिएगा, क्योंकि समझिए human challenge studies are not done as an alternative to phase three efficiency trials, but to help select the best candidates for testing in a conventional phase three clinical trial. तो बेसिकली फेज थ्री क्लिनिकल ट्रायल में एक वैक्सीन की एफिशिएंसी की वो कितनी अच्छी तरीके से बीमारी हटा रही है हम ऑलरेडी चेक कर रहे हैं। यहाँ पे ओवरऑल CHIS की स्टडी इसलिए कंडक्ट की जाती है कि ओवरऑल कौन बेस्ट कैंडिडेट है फेज थ्री स्टडी का, इसको पता किया जा सके। समझ गए आप बात को? तो हमेशा याद रखिएगा CHIS is basically to study the onset of infections inside a healthy human body, और उसके हिसाब से फेज थ्री स्टडी के लिए किन ह्यूमंस को हम सेलेक्ट कर सकते हैं ये भी हम यहाँ पे पता कर लेते हैं।
समझ गए बात को? अगर आपने सी एच I S की स्टडी की है तो फ़ेज़ थ्री क्लिनिकल ट्रायल्स में कम इंडिविजुअल की ज़रूरत पड़ने वाली है। और अगर आप देखो तो पिछले 50 सालों में सी एच I S की स्टडी हज़ारों में कंडक्ट की जा की जा चुकी है वैक्सीन डेवलपमेंट करने के लिए किसके अगेंस्ट? टाइफॉइड और कॉलेरा जैसी बीमारी के अगेंस्ट। इनफैक्ट कोविड 19 के पेंडेमिक के समय पे भी इंपीरियल कॉलेज लंदन ने 36 वॉलंटियर्स को सी एच I S study में you know use किया था सार्स सीओवी टू के इन्फेक्शन को चेक करने के लिए। 2020 में WHO ने अप्रूव भी कर दिया था सी एच I S को for accelerating COVID 19 vaccine development. तो अगर आप देखो तो सी एच I S के बहुत से एथिकल चैलेंजेस हैं ह्यूमन चैलेंज स्टडीज में। भैया देखिए, आपको वेल ट्रेंड और रोबोस्ट सिस्टम चाहिए, कोलैबोरेशन चाहिए इंस्टीट्यूशंस और साइंटिस्ट के साथ, ओवरऑल डाटा एक मेजर स्केल पे चाहिए, एथिकल माइन फ़ील्ड में ओवरऑल इस पर्टिकुलर you know study को सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करने के लिए मोर्टेलिटी फैक्टर हमें कम रखना है। लेकिन देखिए क्या है ना, अगर आपने प्रॉपर तरीके से रेगुलेटरी एनवायरनमेंट को सही नहीं रखा तो सी एच I S का मिसयूज होगा ही होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आंध्र प्रदेश के अंदर जब एचपीवी वैक्सीन के ट्रायल्स हुए तब एथिकल वायलेशंस देखे। एचपीवी मतलब ह्यूमन पेपिलोमा वायरस वैक्सीन, तो इसके कुछ एथिकल वायलेशंस देखे गए आंध्र प्रदेश में जब 2010 में इस पर्टिकुलर वैक्सीन की सीएचआईएस टेस्टिंग हुई। देखिए क्या होता है, सीएचआईएस टेस्टिंग में मिसयूज का पोटेंशियल वास्ट होता है, रेपरकशंस वास्ट होते हैं। क्योंकि देखिए एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल कोई दवाई की टेक्नोलॉजी बना रहा है, अब बड़ी बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, उन्होंने बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट किए हैं किसी दवाई को बनाने में, अब वो डेस्परेट हैं उस दवाई को सक्सेसफुल करने के लिए और उसके लिए ह्यूमन टेस्ट के लिए भी डेस्परेट हैं। अब जब सी एच I S जैसे टेस्ट वो कंडक्ट करेंगे, यूके या यूएस जैसी कंट्रीज में अगर वो कंडक्ट करते हैं तो यहाँ के रेगुलेटरी एनवायरनमेंट बहुत स्ट्रांग है, तो अगर फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने कुछ भी हैंकी पैंकी किया तो उनके ऊपर तगड़ा फाइन पड़ सकता है मिलियंस ऑफ डॉलर्स का, तो डरते हैं वो सरकार से। इंडिया जैसी कंट्री में क्या है कि रेपरकशन सीवियर नहीं है। इंडिया जैसी कंट्री में इनफॉर्मल सेक्टर में बहुत कुछ होता है, तो हाँ भाई गरीब स्लम में रहने वाले बहुत सारे हेल्दी लोगों को कुछ हजार रुपए दे दिए और उनसे बोला कि वैक्सीन की टेस्टिंग करनी है, वो बेचारे कुछ हजार के लालच में टेस्टिंग कराने के लिए आ जाएँगे, सरकार को पता भी नहीं चलेगा। तो अगर आप सी I H I S जैसी स्टडी को इंडिया के अंदर कंडक्ट कर रहे हो तो सरकार का प्रॉपर रेगुलेशन होना चाहिए, और अगर आप कंडक्ट नहीं करते हो प्रॉपर रेगुलेशन के साथ तो इंडिया के अंदर इस पर्टिकुलर स्कीम का डेफिनेटली बड़े स्केल पे मिसयूज हो सकता है। तो बेटर यह रहेगा कि इंडिया के अंदर ओवरऑल अगर आप सी एच I S testing कर रहे हैं तो नॉवल माइक्रोब्स और डिजीज पे ना करें, नए माइक्रोब्स और डिजीज जिसके बारे में साइंटिफिक कम्युनिटी को खुद नहीं पता है उस पे ना करें, कुछ ऐसे माइक्रोब्स पे करें, कुछ ऐसे डिजीजेस पे करें जिस पे ऑलरेडी सेफ और इफेक्टिव ट्रीटमेंट एग्जिस्ट करता है, ताकि अगर कुछ एडवर्स हो जाता है तो कम से कम दवाई तो रहे उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल को देने के लिए जिसके ऊपर आप टेस्टिंग कर रहे हो। तो जब तक इंडियन साइंटिस्ट के पास एक्सपर्टीज नहीं आ जाती, रोबस्ट इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर्स और मैकेनिज्म प्लेस में नहीं आ जाते, और उसके साथ साथ ओवरऑल नॉवल माइक्रोब्स डिजीज नहीं, जो पुरानी बीमारियाँ हैं जिनकी दवाइयाँ और ट्रीटमेंट ऑलरेडी अवेलेबल है, केवल उन्हीं केसेस में सी एच I S की टेस्टिंग आप इंडिया में करिए।
अब आप बोलोगे सर जिन पुमारी पुरानी बीमारियों की दवाइयां ऑलरेडी अवेलेबल हैं उनमें टेस्टिंग की जरूरत ही क्या है? तो मैं आपको फिर से बता दूं, C H I S testing overall एक ह्यूमन बॉडी के अंदर इन्फेक्शन किस प्रकार से ऑनसेट होगा, कैसे आगे बढ़ेगा, इसके लिए की जाती है। ठीक है, फिर आगे जाते हैं बेंजामिन नेतन्याहू। भैया इजराइल की नेसेट के अंदर जुडिशियल ओवरहॉल का जो बिल है वो यहाँ पे पास कराया गया है और इससे ऐसा बोला जा रहा है इजराइल और कमजोर हो जाएगा। देखिए इजराइल का जो राइट विंग प्राइम मिनिस्टर है बेंजामिन नेतन्याहू, लेजिस्लेटिव विक्ट्री उन्हें मिली है, उनके कॉलिशन ने पास कर दिया एक important judicial overhaul plan Knesset में, but at a great cost. Controversial bill है, नेतन्याहू की 64 कॉलिशन लॉ मेकर्स ने इसको सपोर्ट किया, अपोजिशन ने इसको पूरी तरीके से बॉयकॉट कर दिया, पार्लियामेंट के बाहर बड़ा प्रोटेस्ट हो रहा था जब ये बिल पास किया गया। ये जो कॉलिशन है इसमें राइट विंग और अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स पार्टीज हैं, ये बेसिकली कर क्या रहे हैं इस जुडिशियल ओवरहॉल से, सुप्रीम कोर्ट की ताकत छीन रहे हैं to review the government's unreasonable decisions, to bring a balance between government and judiciary. तो भैया अभी की फार राइट विंग पार्टीज का ये बोलना है कि जुडिशरी के पास जरूरत से ज्यादा ताकत है, तो सरकार और जुडिशरी की ताकत बैलेंस्ड रहे, इसलिए बिल लेके आया जा रहा है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है इस पर्टिकुलर बिल के बेसिस पे अब गवर्नमेंट कुछ भी करे, नेसेट कुछ भी करे, जुडिशरी उसको रोक नहीं पाएगी। तो जो बेसिकली डेमोक्रेसी के फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं इजराइल के अंदर, वो कहीं ना कहीं वायलेट हो रहे हैं। और बेसिकली अगर आप देखा जाओ तो फार राइट जो पार्टीज है ना ओवरऑल इजराइल की, वो इस जुडिशियल ओवरहॉल के फेवर में, इससे इजराइल की पॉलिटी अब और राइट विंग हो गई है। ठीक है ना, right wing, centre right parties और फार राइट पार्टीज के जो अलाइज हैं वो अब बेसिकली डोमिनेट हो जाएंगे। वो वैसे भी लंबे समय से जुडिशरी से एट ऑड्स रहे हैं, क्योंकि इससे पहले कई बार ऐसा हुआ है कि जो फार राइट विंग पार्टीज हैं उन्होंने वेस्ट बैंक के इलाकों में जबरदस्ती घुस के कुछ इलाका कब्जाया हो, तो कभी कभार ओवरऑल अरब्स के फेवर में प्रोटेक्शन में आ जाती थी इसराइल की सुप्रीम कोर्ट। अब वो नहीं आ पाएगी क्योंकि जुडिशरी के ऊपर एक बहुत ही पावरफुल कॉन्स्टिट्यूशनल चेक लगा दिया गया है। पहले ये कॉन्स्टिट्यूशनल चेक जुडिशरी सरकार के ऊपर लगाती थी और एक इंस्टीट्यूशनल बैलेंस बना हुआ था इसराइल पॉलिटी में, लेकिन अब इस पर्टिकुलर अमेंडमेंट के बाद जुडिशरी सुप्रीम कोर्ट की ताकत बहुत ज्यादा कम हो गई है और इस बात को लेकर इसराइल के लोग नाराज हैं। तो चाहे आप देखो वर्कर्स हो, प्रोफेशनल क्लास हो, रिजर्विस्ट हो, ठीक है, ये तक ओवरऑल कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर जुडिशियल ओवरहॉल के अगेंस्ट। तो रिजर्विस्ट हैं आपके इसराइल के अंदर, ये तो बैकबोन है इसराइल मिनिस्ट्री की, ये भी बेंजामिन नेतन्याहू के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि आप इसराइल की डेमोक्रेसी को कम कर रहे हैं। तो इस पर्टिकुलर जुडिशियल ओवरहॉल से फायदा केवल इसराइल की फार राइट पार्टीज को है, क्योंकि ये वही लोग हैं ओवरऑल जो कि कहीं ना कहीं चाहते हैं कि वेस्ट बैंक में घुस के, अरब के इलाके में घुस के ज्यादा से ज्यादा ज्यूइश सेटलमेंट्स बनाए जाएं। इसमें आते हैं मिनिस्टर जैसे कि इतामार बेन-ग्विर, बेज़लेल स्मोट्रिक, ठीक है ना, पैलेस्टीनियन टेरिटरीज के अंदर ये क्रैकडाउन चाहते हैं, ये चाहते हैं कि अरब माइनॉरिटीज जो हैं ज्यूइश स्टेट में उनको दबाया जाए।
और कई बार इनके इन स्टेप्स को, इनके इन डिसीजंस को सुप्रीम कोर्ट अपोज कर देता है, सुप्रीम कोर्ट इनको अनरीजनेबल बोलता है। तो सुप्रीम कोर्ट वैसे भी आंख में कांटा था इन फार राइट पार्टीज के, उसी आंख के कांटे को हटाने की कोशिश की गई है। इसराइल जिसको बोला जाता है मिडिल ईस्ट की ओनली डेमोक्रेसी, ये डेमोक्रेसी से डिक्टेटरशिप की तरफ बढ़ रहा है इस पर्टिकुलर जुडिशियल ओवरहॉल प्लान के दम पे। तो कल की डेट में जो ब्रूटल ऑक्यूपेशन है पैलेस्टीनियंस का, ये और ज्यादा बढ़ने वाला है। कि जो फार राइट पार्टीज हैं इसराइल की, वो इसराइल को एक अथॉरिटेरियन थियोक्रेसी में कन्वर्ट करना चाहती हैं। अब ऑब्वियस सी बात है, ये करके इसराइल को स्ट्रांग नहीं किया है नेतन्याहू ने, इसराइल को और कमजोर कर दिया है नेतन्याहू ने, ये बात बोली जा रही है। नेक्स्ट आ जाते हैं child law and consensual sex. R K Vij साहब का आर्टिकल है, रिटायर्ड इंडियन पुलिस सर्विस के ऑफिसर हैं, क्या बोल रहे हैं? इनका ये बोलना है कि रिसेंटली पॉक्सो के अंदर जो एफआईआर यहाँ पे दायर की गई थी अलग अलग हाई कोर्ट ने, तीन अलग अलग हाई कोर्ट ने इन फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट को क्वैश कर दिया। अगर आप देखो तो जो पेंडिंग क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स थी उनको भी यहाँ पे क्वैश किया गया। तो POCSO, protection of children from sexual offences act 2012 के अंदर ओवरऑल एक इंडिविजुअल, एक मेल के अगेंस्ट जो इंक्वायरी शुरू की गई कि हाँ भाई उसने एक 18 साल से कम की फीमेल के साथ रिश्ते बनाए, तो उसको भाई पॉक्सो के अंदर मिनिमम सात साल की सजा है, तो सजा नहीं मिलेगी भाई, पूरी की पूरी क्रिमिनल प्रोसीडिंग ही क्वैश कर दी गई। देखिए इंस्टेंसेस, 12 जुलाई को दिल्ली हाई कोर्ट ने एक 25 साल के इंडिविजुअल को छोड़ दिया। उसके ऊपर इल्जाम क्या था कि उसने 15 साल की लड़की को भगा लिया और ऑब्वियस सी बात है उसके साथ रिलेशंस बनाए, रिलेशंस कंसेंशुअल थे, ठीक है भाई। तो जो प्रोसिक्यूशन की स्टोरी थी जो कि इस पर्टिकुलर लड़के के ऊपर, 25 साल के लड़के के ऊपर रेप के चार्जेस लगा रहे थे, वो रेप के चार्जेस खारिज कर दिए दिल्ली हाई कोर्ट ने। उसके बाद 10 जुलाई को बॉम्बे हाई कोर्ट ने क्वैश कर दिया 25 साल के एक आदमी का कन्विक्शन अंडर पॉस्को, किसने कंसेंशुअल सेक्स किया एक 17 साल की लड़की के साथ, और इस 17 साल की लड़की ने अपना प्रेगनेंसी भी टर्मिनेट की है। 7 जुलाई को मद्रास हाई कोर्ट ने भी एक एफआईआर रजिस्टर्ड थी जो पॉक्सो के अंदर, और उसके बाद जो कंसीक्वेंशियल क्रिमिनल प्रोसीडिंग हुई उनको क्वैश कर दिया। इसके साथ साथ आप कह लो तमिलनाडु के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस को यह भी बोला कि भाई जितने भी पेंडिंग केसेस हैं ओवरऑल पॉक्सो के रिलेटेड वो हमारे सामने लेके आओ जिसमें कंसेंशुअल लव अफेयर इन्वॉल्व है। तो Madras high court, Bombay high court, Delhi high court, यहाँ पे ओवरऑल 18 साल से कम की लड़कियों के साथ जो सेक्सुअल रिश्तों के चार्जेस हैं उसको ड्रॉप कर रहे हैं। तो आर के विज साहब कह रहे हैं ये हो क्या रहा है भाई, किस लॉजिक के बेसिस पे आप ये ड्रॉप कर रहे हो? अगर आप रेलेवेंट सेक्शंस देखते हो इंडियन पीनल कोड के, उन पीनल कोड के सेक्शंस में भाई सजा है। अगर चाइल्ड की डेफिनेशन देखी जाए पॉक्सो के अंदर तो 18 साल से कम का बच्चा चाइल्ड कहलाएगा। और अगर आप section 375 of the Indian penal code पे जाते हो तो सेक्सुअल पीनल, सेक्सुअल इंटरकोर्स, चाहे वो उस बच्चे के कंसेंट के साथ हो चाहे उसके अगेंस्ट हो, 18 साल से देखिए कंसेंट के बिना हो रहा आप जबरदस्ती कर रहे हो तो वो तो ऑब्वियस सी बात है रेप है। लेकिन अगर आप कंसेंट के साथ भी उसके साथ फिजिकल रिलेशन बना रहे हो, अगर 18 साल से कम उम्र है तो भी वो रेप कहलाएगा।
लेकिन अगर आप section 90 of the Indian Penal Code में जाते हो तो section 90 of the Indian Penal Code में ये लिखा है कि 12 साल तक का भी बच्चा अपनी कंसेंट दे सकता है या कंसेंट नहीं दे सकता है। तो इस हिसाब से देखो section 90 of the Indian Penal Code थोड़ा ज्यादा पुराना हो गया, हमें सेक्शन 375 और पॉक्सो के प्रोविजंस के ऊपर ज्यादा ध्यान देना है। अब Bombay high court, Delhi high court, Madras high court, इन्होंने कौन से बेसिस पे पॉक्सो के कन्विक्शन को ओवरटर्न कर दिया, पॉक्सो के एप्लीकेशन को हटा दिया? देखिए बहुत सिंपल अप्रोच है। ओवरऑल एक लड़का एक लड़की, एक मेल पार्टनर एक फीमेल पार्टनर। मेल पार्टनर की उम्र अच्छी खासी है, 24-25 साल 20 साल है, और फीमेल पार्टनर की उम्र 15 साल 16 साल 17 साल ऐसे लगभग है, मतलब 18 से कम। अब ओवरऑल जब फीमेल के फैमिली मेंबर्स मेल के ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि ये लड़का हमारी लड़की को भगा ले गया और बदतमीजी की और रेप किया, तो भाई लड़का अरेस्ट हो गया, कोर्ट में केस पहुंचा। कोर्ट में ये फीमेल साफ साफ सामने खड़े होकर बोल देती है कि नहीं भाई, मैंने अपनी मर्जी से रिश्ता बनाया था, मुझे इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के साथ रहना है, मुझे इस पर्टिकुलर आदमी से शादी करनी है, मुझे इसके साथ फैमिली बनानी है। अब जब फीमेल ने बिल्कुल बिना डरे हुए सामने से बोल दिया कि मैं इस इंसान से प्यार करती हूं, मुझे इसके साथ रहना है, तो हाई कोर्ट के जजेस को भी यार समझ में आया कि अभी करें क्या। देखिए 17-18, और कई बार क्या होता है केस पुराना होता है, तो जब उस लड़की के अगेंस्ट ये मतलब जब उसके साथ रिश्ते बनाए गए थे तब उसकी उम्र 18 से कम होगी, लेकिन अब 19-20 पहुंच चुकी है। तो कई बार इन केसेस में क्या होता है कि जब ओवरऑल ये लव अफेयर हुआ था तब लड़की की उम्र 15 साल थी, 16-17 साल थी, अब केस चलते चलते अब वो 19-20 साल की हो गई है, तो अब मैच्योर हो गई है। मैच्योर होने के बाद भी वो जज साहब के सामने आके यही बोलती हैं कि भाई मैंने अपनी मर्जी से रिश्ता बनाया था, मुझे इस लड़के के साथ रहना है, मैं इससे प्यार करती हूँ, इससे शादी करनी है। तो जजों को भी समझ में आता है कि मतलब क्या है भाई फिर इसमें, जब लड़की अपनी मन मुताबिक सामने खड़े होकर बोल रही है कि मुझे इसके साथ रहना है, प्यार करती हूँ, तो उसके बावजूद भी उठा के उस लड़के को जेल में डाल देना वो सही नहीं है। इसलिए पॉक्सो की प्रोसीडिंग्स को क्वैश कर दिया जाता है। लेकिन आर के विज साहब यहां पे बोल रहे हैं कि भाई फिर तो पॉक्सो का लॉ बहुत कमजोर पड़ जाएगा, क्योंकि देखिए पुलिस वालों को तो अरेस्ट यहां पे करना ही है, हाई कोर्ट्स ने पॉक्सो के प्रोविजंस को अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं बोला है। तो कल की डेट में अगर पॉक्सो के प्रोविजंस के अंदर, चूंकि देखिए आज की डेट में क्या है कि मॉडर्निटी आ गई है, लव अफेयर की तरफ बच्चे ज्यादा भागते हैं, ठीक है ना, बहुत मतलब you know conventional हिसाब आज की डेट में रहा नहीं। अगर आप बड़े शहरों में आ जाओगे तो 15, 16, 17 इयर्स पे एक बड़ी रिक्वायरमेंट होती है यंग लोगों की कि भाई बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड होना ही चाहिए, और कंसीक्वेंशियल सेक्सुअल रिलेशन भी बहुत सारे केसेस में बनते हैं, केसेस में नहीं बनते हैं, क्योंकि कन्वेंशनल चीजें इंडिया के अंदर आज भी एग्जिस्ट करती हैं, बट बहुत सारे केसेस में बनते हैं। तो इस केस में ओवरऑल 18 साल से कम के इंडिविजुअल्स लव और सेक्स रिलेशनशिप में इन्वॉल्व हो, ये तो देखिए आगे भी होने वाला है। जब ये आगे होने वाला है तो पॉक्सो से रिलेटेड जो कानून है वो भी आगे अप्लाई होने वाले हैं। तो ऐसे केस में या तो पार्लियामेंट यहां पे इनिशिएटिव ले और कंसेंशुअल सेक्स के रिस्पेक्ट में जो एज लिमिट है पॉक्सो के अंदर उसको 18 से कम करके 16 करे, ठीक है। पार्लियामेंट ऐसा करेगी नहीं करेगी, क्योंकि ये अपने आप में बहुत कंट्रोवर्शियल डिसीजन होगा। अगर पार्लियामेंट ने ऐसा स्टेप लिया ना, पार्लियामेंट को काफी क्रिटिसाइज किया जाएगा।
दूसरा यहाँ पे बात यह है कि ओवरऑल अगर पॉक्सो के अंदर एज लिमिट 18 रखी गई है तो हमें कुछ चीजें समझनी पड़ेंगी। जैसे for example schedule caste and schedule tribe prevention of atrocities act 1989 की आप बात करो, इसके अंदर ओवरऑल अगर एक इंडिविजुअल शेड्यूल कास्ट का है या शेड्यूल ट्राइब का, अगर आप जानते हो वो शेड्यूल कास्ट का और शेड्यूल ट्राइब का है और उसके बावजूद भी अगर आप उसके अगेंस्ट रेसिस्ट कमेंट इस्तेमाल करते हो, उसको परेशान करते हो, कुछ उल्टा सीधा बोलते हो और आप जानते हो कि वो लोअर कास्ट का है, तो उस केस में S C S T act के अगेंस्ट अंदर आपके अगेंस्ट इंक्वायरी शुरू हो सकती है। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला है कि जो डिग्रेड करने का इंटेंशन है वो भी यहाँ पे प्रूव होना चाहिए। तो कुल मिला के आर के विज साहब कहने की कोशिश ये कर रहे हैं कि अगर कोई एक मैच्योर्ड अडल्ट, कोई 18 साल से कम का लड़का, लड़की भी 18 साल से कम की, तब तो एक अलग बात है, बट लड़का 18 साल से ज्यादा का, 20 22 25 साल का है और लड़की यहाँ पे 18 साल से कम की है, दोनों अगर कंसेंट से रिश्ता बनाते हैं और उस लड़के को पता है कि वो लड़की 18 साल से कम की है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि वो लड़की अपना कंसेंट दे रही हो या नहीं दे रही हो, लड़के के ऊपर रेप चार्जेस लगने ही चाहिए। अगर आप नहीं लगाओगे तो ऑब्वियस सी बात है आईपीसी और पॉक्सो के प्रोविजंस का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। हाई कोर्ट का ये बोलना है कि भाई थोड़ा बहुत तो कंटेक्स्ट में चीजें देखनी पड़ेगी ना। जब लड़की अपने होशो हवास में सामने खड़े होकर बोल रही है कि भाई अपनी मर्जी से इस लड़के के साथ हूं, मुझे इसके साथ ही रहना है, तब हम कैसे उसके खिलाफ इल्जाम न, मतलब उसको जेल में भेज दें। तो ये सारी बातें यहाँ पे चल रही हैं। तो जरूरी ये है कि जो bureau of police research and development है इसको एनालाइज करना चाहिए केसेस ऑफ कंसेंसुअल सेक्स को, जैसा कि मद्रास हाईकोर्ट ने डायरेक्ट किया है एज वाइज सारे स्टेट्स में, और हेल्प करना चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट को ये डिसीजन लेने में कि क्या एज ऑफ कंसेंट को इस स्टडी के बेसिस पे कम किया जा सकता है। अब प्रॉब्लम ये कि अगर आपने एज ऑफ कंसेंट को कम, 18 से कम करके 16 भी कर दिया है तो भी कई लड़कियाँ ऐसी हैं जो 15 साल की हैं और उनके ऊपर रेप चार्जेस लगे, उन्होंने भी जाके कोर्ट में बोल दिया कि मैं इस लड़के के साथ रहना चाहती हूँ और उस केस पे लड़के को छोड़ा गया। एक ऐसे लड़के को जिसकी उम्र 25 साल है, तो एक 25 साल के लड़के ने 15 साल की बच्ची के साथ रिश्ता बनाया, उस बेसिस पे भी इस 25 साल के लड़के को छोड़ दिया गया क्योंकि 15 साल की बच्ची ने कोर्ट में गवाही दी कि मुझे इस लड़के के साथ रहना है। तो ओवरऑल ये मुद्दा काफी सेंसिटिव है। तो सबसे पहले तो एक प्रॉपर स्टडी कंडक्ट करनी चाहिए, जितने भी क्रिमिनल केसेस किए हैं उसके डाटा उठा के उसके बेसिस पे पार्लियामेंट को एक स्टेप लेना चाहिए कि हाँ भाई कंसेंशुअल सेक्स की जो एज लिमिट है इसको कितना कम किया जा सकता है, किस हिसाब से कम किया जा सकता है। फिर भाई ये एक और आर्टिकल है, लीना लंदन जी का आर्टिकल है और सेक्रेटरी है ministry of environment forest और क्लाइमेट चेंज की। Moving away from take make dispose model क्या बोल रही हैं, ये बात कर रही है रिसोर्स एफिशिएंसी की और सर्कुलर इकोनॉमी की। ये पावरफुल स्ट्रेटजीज हैं जो कि नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर डिपेंडेंसी को मिनिमाइज करने की बात करती हैं, वेस्टेज को कर्टेल करने की बात करती हैं, सस्टेनेबल डिजाइन प्रैक्टिसेस को आगे बढ़ाने की बात करती हैं।
अब देखिए क्या बोल रही है, इनका यह बोलना है कि हमें टेक मेक डिस्पोज मॉडल से रिड्यूस रीयूज रिसाइकिल मॉडल पे चलना है। आप समझ गए, रिड्यूस रीयूज मतलब कम कंजम्पशन करिए, जो कंजम्पशन आप कर रहे हैं बार बार उसको इस्तेमाल करिए, और जो वेस्ट प्रोडक्ट है उससे रिसाइकिल करके यूजेबल प्रोडक्ट्स को एक्सट्रैक्ट करके उनको फिर से इस्तेमाल करिए। टेक मेक डिस्पोज में एक बार आपने रिसोर्स को इस्तेमाल किया, बनाया और बाद में उसको फेंक दिया, उसको दोबारा इस्तेमाल नहीं किया। इंडिया की अगर बात की जाए तो इंडिया ने resource efficiency and circular economy को तीन कोर थीम्स में से एक रखा है जी ट्वेंटी फोरम में। इंडिया ने चार प्रायोरिटी एरियाज को डिफाइन किया है सर्कुलर इकोनॉमी में जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के समय पे। कौन से चार प्रायोरिटी एरिया, इनको अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लो, मेंस में बहुत काम आएंगे। पहला है सर्कुलरिटी इन स्टील सेक्टर, दूसरा एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, तीसरा सर्कुलर बायो इकोनॉमी और चौथा establishing an industry led resource efficiency and circular economy industry coalition. सब आपके नोट में आना चाहे भले अभी आप नोट में मत लिखो, मैं PDF अवेलेबल करवा दूंगा तब लिख लेना, ठीक है ना भाई। तो ओवरऑल इंडिया कहीं ना कहीं जी ट्वेंटी के एम्बिट के अंदर रिसोर्स एफिशिएंसी के ऊपर ज्यादा ध्यान दे रहा है। अगर आप जी ट्वेंटी मेंबर कंट्रीज की बात करो तो they have committed to net zero ambitions and they are working to mitigate greenhouse gas emissions. तो बेसिकली रिसोर्स कंजम्पशन को पॉजिटिव और सस्टेनेबल तरीके से करना ये बहुत जरूरी है। अब देखिए, there is a need to raise the current recycling rates of 15 से 25%। दुनिया भर में जितना भी वेस्ट आता है, जितना भी डिस्पोज्ड ऑफ मटेरियल है, उसमें से 15 से 25% रिसाइकिल किया जाता है। जरूरी है कि इसको बढ़ाया जाए। खासकर स्टील का जो रोल है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में, स्टील सेक्टर में तो उसको बढ़ाया जाना बहुत ही जरूरी है। अगर आप देखो जो डिमांड है स्टील की, ये दुनिया भर में बढ़ेगी, इंडिया में तो खासा बढ़ेगी। सात परसेंट एनर्जी सेक्टर के जो एमिशंस है ना ग्लोबली, वो आयरन और स्टील सेक्टर से परटेन करते हैं। तो अगर हम स्टील सेक्टर में सर्कुलरिटी को प्रमोट करते हैं तो एनर्जी को भी प्रोटेक्ट करेंगे, साथ साथ रिसोर्स एक्सट्रैक्शन को कम करेंगे, रिसोर्स यूज एफिशिएंसी को हम लोग यहाँ पे बढ़ा देंगे। इसके लिए जरूरी है कि हम जी ट्वेंटी मेंबर कंट्रीज के साथ कोलैबोरेट करें नॉलेज शेयरिंग में, टेक्नोलॉजी को डेवलपमेंट में और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर में। ठीक है ना भाई, ये सब बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं। तो circular economy in the steel sector, इसको हमें प्रमोट करना है नेट जीरो पाथवे के थ्रू, रिसोर्स यूटिलाइजेशन के थ्रू, मिनिमाइजिंग वेस्टेज के थ्रू। तो इंडिया की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी में सर्कुलरिटी इन स्टील सेक्टर के साथ साथ EPR framework, extended producer responsibility के फ्रेमवर्क को भी you know promote करना है। एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू ही हम सर्कुलरिटी ऑफ स्टील इसको भी मेंटेन कर पाएंगे। इसके थ्रू मेंबर कंट्रीज आपस में एक दूसरे के साथ बात करेंगी, you know best practices को प्रमोट किया जाएगा वगैरह वगैरह। फिर यहाँ पे रिसाइकलिंग, बायो इकोनॉमी और बायोफ्यूल्स की भी बात हो रही है। जब आप एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी को इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करोगे तो ये कहीं ना कहीं प्रमोट करेगा ग्रोथ ऑफ रिसाइकलिंग इंफ्रास्ट्रक्चर और एस्टैब्लिश करेगा एक स्ट्रीमलाइंड वेस्ट कलेक्शन सिस्टम। अगर आप देखो तो बीस हजार रजिस्टर्ड प्रोड्यूसर, इंपोर्टर और ब्रांड ओनर्स हैं इंडिया के अंदर।
और ओवर 1900 प्लास्टिक वेस्ट प्रोसेसर्स हैं centralised extended producer responsibility portal पे इंडिया के अंदर। तो आप कह सकते हो ईपीआर के फ़ील्ड में India one of the largest है पूरी दुनिया में। अब अगर कंबाइंड ईपीआर ऑब्लिगेशन देखे जाए इंडिया के अंदर जो रजिस्टर्ड पीआईबीओ है तो वो है 3.07 मिलियन टन। इंडिया ने कॉम्प्रिहेंसिव रूल बना रखे हैं ई वेस्ट और बैटरी वेस्ट मैनेजमेंट के लिए, तो वहाँ पे भी एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी कहीं ना कहीं से एम्बिट को बड़ा करता है। तो अगर बायोलॉजिकल रिसोर्सेज की बात की जाए 1970 से लेकर अब तक जी ट्वेंटी मेंबर कंट्रीज़ में ढाई गुना इस्तेमाल बढ़ गया है बायोलॉजिकल रिसोर्सेज का। म्यूनिसिपल और इंडस्ट्रियल वेस्ट में जो बायो वेस्ट कलेक्ट होता है, उस बायो वेस्ट को एग्रीकल्चर रेजिड्यू फर्टिलाइज़र वगैरह में कन्वर्ट करने के लिए सरकार ऑलरेडी बहुत सारी स्कीमें चला रही है। तो एक सर्कुलर बायो इकोनॉमी को प्रमोट करने की ज़रूरत है और इंडिया के लिए अंदर इस सर्कुलर बायो इकोनॉमी को प्रमोट करने के लिए एक स्टेप भी लेके आया गया जिसका नाम है प्रधानमंत्री जीवन योजना, जैव ईंधन योजना। प्रधानमंत्री जीवन योजना को मैंने बहुत डिटेल्ड में अपने मेंटरशिप कोर्स में कवर किया है। जो लोग मेंटरशिप की वीडियोस देख रहे हैं, पीएम जीवन योजना को डिटेल में वहाँ पे मैंने कवर कर रखा है, स्कीम के बारे में बहुत डिटेल में आपको बता भी रखा है, ठीक है। तो भाई ये जो पीएम जीवन योजना है फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करता है to integrated bio ethanol projects to set up second generation 2G ethanol project. देखिए 2G बायोटेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी जो है, 2G bioethanol technology, ये बायोएथेनॉल को प्रोड्यूस करती है वेट वेस्ट फ़ीड स्टॉक से। ये प्राइमरी, ठीक है ना, सेकेंडरी, टर्शरी, ये जो बायोटेक्नोलॉजी और आपके लोग बायोफ्यूल बनाने का जो प्रोसेस है, ये मैंने अभी रिसेंटली मेंटरशिप की एक वीडियो में आपके साथ कवर किया है, जिसमें मैंने आपको बताया है कि जो प्राइमरी सोर्सेज होते हैं, जो एडिबल सोर्सेज होते हैं, जैसे कि शुगर हो गया, फ़ीड स्टॉक हो गया, स्टार्च हो गया, एडिबल ऑयल हो गया, शुगर केन हो गया, इससे इथेनॉल ना निकाल के बेटर यह है कि हमने फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स और वेस्ट फ़ीड स्टॉक से इथेनॉल निकाले, जिसको आप बोलते हो 2G second generation bio ethanol technology, और इंडिया इसके लिए ऑलरेडी काम कर रहा है। फिर अगर आप देखो तो इंडिया ने मैंडेटरी कर दिया है कि coal burning thermal power plants में पांच परसेंट ब्लेंड होना चाहिए बायोमास पैलेट्स का। इसके लिए अगर आप देखो तो लॉन्च की गई है गोबर स्कीम, गोबर धन scheme, galvanising organic bio agro resources. तो इसमें कैटल डंग को और अदर ऑर्गेनिक वेस्ट को कंपोस्ट बायोगैस और बायोफ्यूल में कन्वर्ट किया जाएगा सस्टेनेबल एग्रीकल्चर बढ़ाने के लिए, पॉल्यूशन को कम करने के लिए। 500 फंक्शनल बायोगैस प्लांट्स भी इंडिया के अंदर बनाए जा रहे हैं, बन चुके हैं स्कीम के अंदर, जिसने रूरल लाइवलीहुड को इंप्रूव किया है, सैनिटेशन को इंप्रूव किया है। फिर एक सतत स्कीम है, sustainable alternative towards affordable transportation goals, इसको 2018 में लॉन्च किया गया था to promote the use of compressed biogas as an alternative green transportation fuel. तो बेसिकली अगर आप लोग मेंटरशिप कोर्स नहीं यूज कर रहे हो तो आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर से प्रॉपर तरीके से प्रधानमंत्री जीवन योजना के नोट्स बनाने हैं। उसके साथ साथ आपको ये गोबर धन स्कीम क्या करती है, इसका अपने एक नोट में इनकॉर्पोरेट करना है। सतत स्कीम क्या करती है, इसको अपने एक नोट में इनकॉर्पोरेट करना है। क्योंकि देखिए जो मेंटरशिप प्रोग्राम नहीं ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए ओवरऑल ये स्कीम्स एडिटोरियल में और नॉर्मल करंट अफेयर्स में भी सामने आएंगी। हाँ, उसके अलग से PDF वगैरह नहीं दिए जा रहे हैं, तो ये खुद से आपको हैंड रिटन नोट्स के थ्रू अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। So thank you for watching friends, I hope आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर में मजा आया हो। एडिटोरियल मैंने डिटेल में कवर कर दिया, करंट अफेयर्स आपके लिए विनीत सर ले आएंगे। I hope आपको लेक्चर मजा आया हो, कुछ नई चीजें सीखने को मिली हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे के जाइएगा दोस्तों। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करें। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।